हेलो एवरीवन, waveclassesस के इस यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। क्लास ट्वेल्थ के बच्चे जो इंग्लिश मीडियम से पढ़ाई करते हैं और जिनको बिहार बोर्ड में इस बार ट्वेल्थ का एग्ज़ाम देना है, बोर्ड का एग्ज़ाम है, उनके लिए वीडियो है। सबसे पहले waveclassesस में जो बच्चे ऑन ऑफलाइन पढ़ रहे हैं उनके बारे में या बच्चों ने ऐसा इन्फॉर्मेशन भिजवाया है कि मैग्नेटिज्म का कॉन्सेप्ट इनको क्लियर नहीं है। तो मैंने तो एक नोटिफिकेशन वीडियो आपको दिया था क्रैश का, तो क्रैश में जो भी पॉसिबल सवाल है जो आपको आ सकता है, सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको आराम से प्रैक्टिस कर लेना है, उतना में आप हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत है नहीं। लेकिन मैग्नेटिज्म का आपका कॉन्सेप्ट अगर क्लियर नहीं है तो फिर मैग्नेटिज्म का सवाल आपको पूरा का पूरा रटना पड़ेगा। तो मैं ऐसा कोशिश करूँगा कि आपको जो कोर कॉन्सेप्ट है, चैप्टर का जो मेन कॉन्सेप्ट है, जिसको पकड़ लेना है, अगर वो पकड़ा गया तो बाकी सब कुछ आसान हो जाएगा। तो मैं पूरा कोशिश करूँगा कि आपको ये चीज़ समझ में आ जाए। तो आज मैं आपका मैग्नेटिज्म का पहला चैप्टर स्टार्ट करने वाला हूँ, जिसका नाम है मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट। आप मेरा मार्कर को देखते रहिएगा कि मार्कर मेरा कहाँ पे चल रहा है, ठीक है। तो आज आपका करंट के बाद ये एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग यही चैप्टर है जिसका नाम है मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट। इसको मैं आपको आज समझाने वाला हूँ कि इस चैप्टर में आपको क्या आना चाहिए और इस चैप्टर में क्या पढ़ना है। तो इसको समझने के लिए थोड़ा सा हम बैकग्राउंड पे जाते हैं, दूसरे पेज पे आते हैं। देखिए, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, इसमें क्या पढ़ना होता है। तो करंट के बारे में आप पढ़े हैं, करंट का में आप क्या पढ़े हैं कि अगर कोई कंडक्टिंग वायर है, चालक तार है जिसको बोलते हैं, अगर इसको हम बैटरी से कनेक्ट कर दें, इसका स्विच ऑन कर दें, कुछ पोटेंशियल डिफरेंस का बैटरी है, तो इसमें करंट का फ्लो होता है। सिंपल कॉन्सेप्ट है, ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग इसमें करंट का फ्लो होता है। लेकिन बाद में ये देखने को मिला है कि जो करंट का फ्लो हो रहा है तो ये केवल करंट का फ्लो नहीं हो रहा है। क्या आप करंट के फ्लो में, करंट के फ्लो के बारे में आप जानते हैं कि करंट क्या है? तो rate of flow of charge होता है, जिसको D Q upon D T कहते हैं, इंस्टेंटेनियस करंट ये कहलाता है। तो इसमें चार्ज, क्यू चार्ज है, टी टाइम है। तो चार्ज का फ्लो करने का जो रेट होता है उसी को क्या कहते हैं, करंट। तो यहाँ पे सबसे पहला चीज़ कि आप जो क्यू चार्ज बोल रहे हैं तो क्यू तो आप देखे नहीं हैं, आप इसको मान के चल रहे हैं कि ये चार्ज क्या है, ये चार्ज इलेक्ट्रॉन है जो कि निगेटिवली चार्ज है, और यही इलेक्ट्रॉन इस वायर में, इस वायर में फ्लो करता है, जिसको आप करंट कहते हैं। तो आप इलेक्ट्रॉन को देखे नहीं हैं, फिर भी आप मान रहे हैं इस चीज़ को कि हाँ ऐसा होता है। अब आप देखिए कि जब इस वायर से जब इस वायर से करंट का फ्लो होता है, जब इस वायर से करंट का फ्लो होता है तो एक चीज़ यहाँ पे और जो हो रहा है, जो हम यहाँ पे देख नहीं पाएंगे, उसको हम महसूस कर सकते हैं। तो ऐसा क्या हो रहा है करंट फ्लो होते हुए आपने भी देखा है। तो देखिए, जब भी इस वायर से करंट का फ्लो होगा तो इसके सराउंडिंग में एक ऐसा फील्ड जनरेट होता है, गोल गोल सर्कुलर, ये वायर के सराउंडिंग में चारों तरफ एक ऐसा फील्ड जनरेट होता है। ये विजिबल नहीं है, ये इनविजिबल फील्ड है, इनविजिबल फील्ड है मतलब अदृश्य है, लेकिन इसको महसूस किया जा सकता है, इसको फील कर सकते हैं। इस फील्ड को क्या कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। ये जो फील्ड है ये कैसा फील्ड है, तो ये ग्रेविटेशनल फील्ड के जैसा है कुछ, ठीक है। और ग्रेविटेशनल फील्ड भी आप पढ़े हैं इलेवेंथ क्लास में, लेकिन आपने उसको देखा नहीं है, महसूस ही किया है। तो ठीक ग्रेविटेशनल फील्ड जैसे आप देख नहीं सकते हैं, महसूस करते हैं, उसी तरह से इस वायर में करंट का फ्लो कराने से इसके सराउंडिंग में ऐसे सर्कुलर लूप के फॉर्म में एक फील्ड जनरेट होता है, जो इनविजिबल फील्ड होता है। इसको हम फील कर सकते हैं और इस फील्ड का नाम दिया गया है मैग्नेटिक फील्ड। क्या नाम दिया गया है? मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। अब यहाँ से चैप्टर का मतलब हम आपको समझाने का प्रयास कर रहे हैं। क्या लिखा हुआ है? मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, मतलब अगर कहीं पे भी करंट का फ्लो हो रहा है, ठीक है, अगर कहीं पे भी करंट का फ्लो हो रहा है तो इस करंट के फ्लो के कारण उसके आसपास सराउंडिंग रीजन में मैग्नेटिक इफेक्ट पैदा होता है, ठीक है। अब ये मैग्नेटिक इफेक्ट होता क्या है, तो जो भी मैग्नेटिक इफेक्ट होगा ये मैग्नेटिक फील्ड के कारण से होता है, ठीक है। अब बात ये है कि ठीक है सर, तो ये मैग्नेटिक फील्ड क्या होता है ये बता दीजिए। तो हम सब पे बारी बारी से आएंगे। कुल मिला के आपको चैप्टर का कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा कि करंट का जब भी फ्लो होगा, करंट का जब भी फ्लो होगा तो इस वायर के चारों तरफ एक फील्ड जनरेट होता है। इसी फील्ड के बारे में हमको स्टडी करना है। और इस फील्ड का नाम है मैग्नेटिक फील्ड। इस फील्ड का नाम क्या है? मैग्नेटिक फील्ड नाम है इसका। इस मैग्नेटिक फील्ड के बारे में हमको समझना है, यही चैप्टर में मेन फोकस पॉइंट है, ठीक है। तो हम आते हैं पीडीएफ पे। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, ठीक है। अब मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट पढ़ने से पहले सबसे पहले आप मैग्नेट के बारे में समझिए। सबसे पहले आप किसके बारे में समझिए? मैग्नेट, ठीक है। मैग्नेट से बना है मैग्नेटिक, तो मैग्नेट शब्द आपसे जाना पहचाना है, ऐसा नहीं है कि आप मैग्नेट नाम पहला बार सुन रहे हैं। मैग्नेट आपने देखा है, मैग्नेट क्या करता है नहीं करता है, इससे भी आप थोड़ा बहुत परिचित हैं, आपको पता है। तो सबसे पहले मैग्नेट के बारे में हम बात कर लेते हैं दो मिनट, इसके बाद हम अपने चैप्टर पे आएंगे। तो मैग्नेट के बारे में ऐसा कहा जाता है, डिस्कवरी में इसका देखिए यहाँ पे लिखा गया है, डिस्कवरी में क्या लिखा गया है, डिस्कवरी ध्यान दीजिए कि magnetic phenomena was first observe in an iron ore.
आयरन के अयस्क, ओर का मतलब अयस्क होता है। जो भी मैग्नेट का जो फिनोमेना देखा गया सबसे पहला, वो आयरन के अयस्क में देखा गया। कहाँ देखा गया? आयरन के अयस्क में। ये कहाँ देखा गया था? तो तुर्की एक देश है जिसको टर्की लिखा गया है, तो टर्की के एक शहर था जिसका नाम था मैग्नेशिया, ठीक है। तो ये सबसे पहले जो फिनोमेना है वो मैग्नेशिया में हुआ था। आपने बचपन में कहानी सुना होगा कि एक भेड़ चरा रहा था, ये भेड़ चराने वाला का जो लाठी था उसके लाठी में नीचे लोहा का किल लगा हुआ था, तो उसको पहाड़ में वो भेड़ चरा रहा था, उसका कील जो था लाठी वाला एक पत्थर में सट गया। अब ये पत्थर को लेके घर चलाया, बाद में इसमें रिसर्च हुआ कि आखिर ये क्या चीज़ है जो लोहे के कील को अपने तरफ सटा लेता है या अट्रैक्ट कर लेता है। तो यही कहानी था जो बचपन में आपने सुना है। हम कहानी पे नहीं जाएंगे, कॉन्सेप्ट पे आएंगे। तो ये टर्की में, टर्की का एक देश था जिसका, टर्की का एक टाउन था जिसका नाम था मैग्नेशिया। ये मैग्नेशिया में डिस्कवर हुआ था। जो ये आयरन ओर था जिसमें ये फिनोमेना देखने को मिला था, जिसमें ये लोहा का किल सटा था, इस शहर के नाम, शहर का नाम क्या था? मैग्नेशिया। मैग्नेशिया शहर के नाम पे इसका नाम दे दिया गया मैग्नेटाइट। बस इतनी सी बात है, ठीक है। जिस आयरन ओर में, जिस आयरन ओर में ये मैग्नेटिक फिनोमेना देखने को मिला सबसे पहला बार, और जिस जगह पे मिला उस जगह के नाम पे इस आयरन ओर का नाम क्या दिया गया? मैग्नेटाइट दिया गया। ठीक बात है, ये स्टार्टिंग का बात है। एंड इट हैज़ कैरेक्टरिस्टिक्स, मतलब उसके पास कुछ गुण है, to attract some specific metal like nickel, cobalt और आयरन। ये जो मैग्नेटाइट हमको मिला इसके पास कुछ स्पेशल कैरेक्टर है। स्पेशल कैरेक्टर क्या है कि आयरन को, कोबाल्ट को और निकेल को ये अपने तरफ क्या कर रहा है? अट्रैक्ट कर रहा है, ठीक है। अब ये अट्रैक्ट क्यों कर रहा है इसका कारण तो आप ढूंढिएगा। तो इसका कारण खोजा गया, खोजा क्या गया कि जो भी देखिए यहाँ डायग्राम से देखिए, डायग्राम में दिख रहा है आपको कि ये आयरन ओर दिखाया गया है, ठीक है। इस आयरन ओर के चारों तरफ एक फील्ड दिखाया गया है, एक रीजन दिखाया गया, क्षेत्र दिखाया गया। चुंबक देखो, चुंबक आप देखते हैं तो चुंबक के अगल बगल आप लोहा का पार्टिकल लेके जाइए तो इसको खींच लेता है। इसका मतलब क्या है कि इस चुंबक के, जो चुंबक है, चुंबक का ये जो पार्टिकल, चुंबक का जो एक फील्ड होता है, ठीक है, इस फील्ड में अगर ये आयरन का पार्टिकल है तब ये अट्रैक्ट हो पाएगा, अगर ये फील्ड के बाहर है तो ये अट्रैक्ट नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी ये डिस्कवरी किया गया कि जो आयरन ओर है इसके चारों तरफ एक फील्ड है और ये फील्ड में अगर निकेल, कोबाल्ट और आयरन को रखा जाए तो ये इसके तरफ अट्रैक्ट हो रहा है। तो ये फील्ड का नाम क्या दिया गया? इस फील्ड का नाम दिया गया मैग्नेटिक फील्ड। यहाँ पे लिखा हुआ है देखिए, मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। ये फील्ड कैसा है? तो यहाँ पे ये फील्ड जो होता है वो वेक्टर होता है। यहाँ पे लिखा गया, देखिए क्या लिखा हुआ है, there exist a vector force field, there exist a vector, vector force field in surrounding of an iron ore. जो भी आयरन ओर था उसके सराउंडिंग में एक वेक्टर फील्ड मिला जिसका नाम दिया गया, this field was named as magnetic field. इस आयरन ओर के चारों तरफ जो फील्ड मिला इसी का नाम दिया गया वेक्टर मैग्नेटिक, मैं शॉर्टकट में लिख रहे हैं मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, वेक्टर मैग्नेटिक फील्ड। वेक्टर के बारे में आप समझते हैं, वेक्टर, वेक्टर ऐसा क्वांटिटी होता है, वेक्टर हम उस क्वांटिटी को कहते हैं जिसके पास दो चीज़ हो, एक हो मैग्नीट्यूड और दूसरा हो डायरेक्शन। तो आप, आप समझने का कोशिश कीजिएगा कि आखिर ये जो मैग्नेटिक फील्ड जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं कि मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर है, तो मैग्नेटिक फील्ड अगर वेक्टर है तो इसके पास मैग्नीट्यूड भी होगा और डायरेक्शन भी होगा। तो ये मैग्नेटिक फील्ड क्या है एक्चुअल में, इसका मैग्नीट्यूड क्या होता है, कैसे निकाला जाता है, डायरेक्शन कैसे पता करते हैं, क्योंकि दिखाई तो देता नहीं है। तो यहाँ तक तो ये चीज़ आपको यहाँ से डिस्कवरी से पता चल गया। अब जो यहाँ पे डिस्कवर हुआ है, आश्चर्य की बात तो ये है कि जो यहाँ पे हम लोग खोजे हैं यही सेम चीज़ यहाँ पे भी हो रहा है। अगर कोई तार है, कोई वायर है और इसमें अगर आप कोई पोटेंशियल का डिफरेंस दे रहे हैं, ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस आप समझते हैं, बैटरी के थ्रू दीजिए, डीसी दीजिए, एसी दीजिए, अगर पोटेंशियल का डिफरेंस अगर आप दे रहे हैं तो इसमें करंट का फ्लो होता है, ठीक है। अब यहाँ से करंट का फ्लो होता है तो यहाँ पे महसूस क्या किया गया कि जो करंट का फ्लो हो रहा है तो करंट के फ्लो के वजह से ही तार के चारों तरफ भी एक फील्ड जनरेट हो रहा है। ये फील्ड कुछ और नहीं, ठीक यही वाला फील्ड है। समझिए बात को, जो इस वायर से, वायर में करंट का फ्लो हुआ जिसके वजह से एक फील्ड जो जनरेट हुआ यहाँ पे दिख रहा है आपको, ये फील्ड वैसा ही फील्ड था जैसा कि ये आयरन ओर के कारण जो मिला था। ये आयरन ओर जो फील्ड प्रोड्यूस कर रहा था ठीक वैसा ही फील्ड यहाँ पे मिला। इसका मतलब क्या निकला कि इसका मतलब ये है कि अगर कोई वायर से अगर करंट का फ्लो होगा तो ये भी अपने चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड पैदा कर रहा है, ठीक है, ये भी अपने चारों तरफ क्या पैदा कर रहा है, मैग्नेटिक फील्ड पैदा कर रहा है। और इसी कॉन्सेप्ट पे ये हमारा चैप्टर बेस्ड है जिसका नाम दिया गया है, क्या नाम दिया गया है, देखिए ऊपर में नाम दिया गया है इसका मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट, ठीक है। अभी मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट का मतलब आप समझ गए होंगे कि करंट के कारण मैग्नेटिक इफेक्ट। तो अभी आपको समझाए कि किसी भी वायर से अगर करंट का फ्लो आप कराइएगा तो इसके चारों तरफ क्या पैदा हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड। अब यही फील्ड का जो प्रॉपर्टी है उसके बारे में सब कुछ जो पढ़ेंगे उसी को नाम दे दिया गया मैग्नेटिक इफेक्ट। तो ये किसके कारण पैदा हो रहा है, करंट के कारण, तो करंट का मैग्नेटिक इफेक्ट। क्लियर है। तो डिस्कवरी का बात हो गया, कैसे कैसे खोज हुआ ये भी आपको समझ में आ गया। तो यहाँ से एक चीज़ दिमाग में रखने वाला है कि आपसे कोई पूछे कि मैग्नेटिक फील्ड कैसा क्वांटिटी है, तो आप क्या बोलिएगा कि वेक्टर क्वांटिटी है। छोटा मोटा क्वेश्चन और बना कि जो मैग्नेटिक फिनोमेना हमको मिला था, ये मैग्नेटिक फिनोमेना जो हमको मिला था किसमें मिला था? आयरन ओर में। कहाँ पे मिला था? टर्की के मैग्नेशिया में। जो जो हम आपको मार्क कर रहे हैं ध्यान दीजिएगा, टर्की के मैग्नेशिया शहर में। यही मैग्नेशिया शहर के नाम पे क्या नाम दिया गया? मैग्नेटाइट नाम दिया गया। इसी मैग्नेटाइट के, इसी मैग्नेटाइट जो आयरन ओर है, इसी मैग्नेटाइट के चारों तरफ फील्ड मिला, जिस फील्ड का नाम दिया गया मैग्नेटिक फील्ड। और मैग्नेटिक फील्ड कैसा था? वेक्टर था। आपको पूरा कॉन्सेप्ट लिंक हो गया, ठीक है। अब इस मैग्नेटिक फील्ड के बारे में और डिटेल में जानेंगे, लेकिन सबसे पहले ये जो बात बताया कि अगर किसी वायर में करंट का फ्लो हो रहा है तो इसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड पैदा होता है, ये सबसे पहले बताने वाला जो आदमी था उसका नाम था ओस्टेड, जो यहाँ पे मेंशन है। ओस्टेड जो बताया लोगों को, ओस्टेड को जो जो खोज किया, ये पहले सब जान रहा था कि इससे करंट का फ्लो हो रहा है, लेकिन इसके चारों तरफ जो मैग्नेटिज्म प्रोड्यूस हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड जो प्रोड्यूस हो रहा है, इसके बारे में नहीं पता चल रहा था, क्योंकि दिखने वाला चीज़ तो है नहीं, वो तो महसूस करने का चीज़ है। तो ये सबसे पहले पता कौन लगाया? तो ये ओस्टेड लगाया। और जो ओस्टेड लगाया पता थी, लोगों को बताया, एक नियम बता दिया कि ऐसा ऐसा होता है, इसी को बोल दिया गया ओस्टेड लॉ। दो मार्क्स में पूछा जाता सवाल है, दो मार्क्स का ये क्वेश्चन है। यहाँ पे हम आपको इंडिकेट भी करते जाएंगे साथ साथ कि ओस्टेड लॉ आपको डायरेक्ट आएगा कि डिफाइन ओस्टेड लॉ। तो ओस्टेड लॉ क्या कहता है? सिंपल लॉ है कि Oersted law was observe that current carrying wire produces magnetic field in its surrounding. ये अब सीधा सीधा बात है जो आपको समझाएं अभी कि अगर किसी भी करंट से आप, किसी भी वायर से अगर आप करंट फ्लो करते हैं तो इसका सराउंडिंग में क्या पैदा हो रहा है? मैग्नेटिक फील्ड पैदा होता है। तो ये बताने वाला ओस्टेड था, इसी को बोल दिया, इसी को बोल दिया कि ओस्टेड लॉ हो गया, क्योंकि यही सबसे पहले खोजा। तो ओस्टेड वाज ऑब्जर्व that, मतलब ओस्टेड जो था सबसे पहले ये ऑब्जर्व किया कि that current carrying wire, current carrying wire produces, जो करंट कैरिंग वायर होता है जिससे करंट पास हो रहा है वैसा वायर, ये क्या करता है? प्रोड्यूस करता है मैग्नेटिक फील्ड। क्या प्रोड्यूस करता है? Magnetic field in its surrounding, मतलब वो अपने आसपास मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करता है। इसी को बोला जाता है ओस्टेड लॉ। तो आप इसको समझ रहे हैं अच्छे से, हमको ऐसा उम्मीद है कि हम बेहतर आपको समझ में आ रहा होगा। अब इसी को यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट से लोगों को समझाया कि जैसे मान लीजिए कि आपके पास ये बाई डिफ्लेक्शन गैल्वेनोमीटर है। बाई डिफ्लेक्शन गैल्वेनोमीटर जो होता है उसका बीच में जीरो होता है, ये गैल्वेनोमीटर है, ठीक है। और यहाँ पे हम बैटरी से जोड़ते हैं इसको, ठीक है। अब यहाँ से मान लीजिए कि स्विच को हम ऑन करें तो करंट इधर से फ्लो होगा। यहाँ पे अभी ऑब्जर्व कर रहा है, क्या ऑब्जर्व कर रहा है? ये गैल्वेनोमीटर है और यहाँ, अच्छा गैल्वेनोमीटर मत लीजिए, यहाँ पे एक देखिए थोड़ा सा, एक सेकेंड डायग्राम में थोड़ा सा चेंज करते हैं। ये एक सिंपल वायर लेते हैं और इसमें एक बैटरी कनेक्ट करते हैं। स्विच को ऑन करेंगे तो यहाँ से करंट जाएगा। अब गैल्वेनोमीटर जो ले रहे हैं उसके जगह पे आप यहाँ पे एक मैग्नेटिक नीडल लीजिए, मैग्नेटिक कंपास जिसको आप जानते हैं, मैग्नेटिक कंपास।
मैग्नेटिक कंपास क्या होता है, एक नीडल रहता है चुंबक का, एक जैसे एक पॉइंट पे यहाँ पे ये ऐसे कनेक्ट रहता है, ठीक है। ये, ये मतलब अपना डायरेक्शन को चेंज कर सकता है, ये फ्री रहता है घूमने के लिए, ठीक है। ये स्टैंड है, इस पर नीडल लगा हुआ है। अब यहाँ पे एक मैग्नेटिक नीडल को ला के रखा गया और देखा गया यहाँ से स्विच को ऑन करके जब करंट फ्लो करता है तो इसमें डिफ्लेक्शन देखने को मिला, ठीक है। जब करंट मान लीजिए कि इधर गया तो ये सुई इधर घूम गया, ठीक है। हम कलर चेंज करके दिखाते हैं, ये नीडल इधर गया। अभी बैटरी का पोटेंशियल चेंज करते हैं, इधर नेगेटिव करते हैं, इधर पॉजिटिव करते हैं, तो अब करंट इधर से जाएगा। जब इधर से करंट ले जाया गया गया तब देखा गया कि इसका डिफ्लेक्शन इधर हो गया। समझ में आ रहा है बात को? तो यहाँ पे पता क्या चल रहा है कि यहाँ पे करंट का डायरेक्शन के वजह से ये मैग्नेट का जो सुई है वो इधर उधर घूम रहा है। सीधा सीधा सिंपल यही समझ में आ रहा है कि करंट इधर से गया तो रेड के तरफ ये बेंड कर गया, ये जीरो पोजीशन है मान लीजिए, या इसका जीरो पोजीशन का मतलब इसका एक्चुअल पोजीशन पहले ये था जहाँ पे हम ग्रीन दिखा रहे हैं। अब यहाँ पे नीडल था, जब करंट यहाँ से पास किया, करंट इधर गया तो इसका नीडल जो है वो रेड की तरफ मुड़ गया। जब करंट रेड की तरफ से आया, इधर से आया, तब ये नीडल ग्रीन की तरफ मुड़ गया। तो यहाँ से पता क्या चल रहा है कि इसका मतलब है कि जब करंट हम वायर से फ्लो कराते हैं तो इसके आसपास कोई मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हो रहा है। अगर मैग्नेटिक फील्ड डेवलप नहीं होता तो मैग्नेटिक कंपास पे फोर्स कैसे लगता? मैग्नेटिक कंपास पे फोर्स कौन लगाएगा? तो मैग्नेट लगाएगा, कोई भी दूसरा मैग्नेट मैग्नेट पे फोर्स लगाएगा। अब यहाँ पे अगर मैग्नेटिक नीडल डिफ्लेक्ट कर रहा है, हिल रहा है और करंट के पास करने के कारण हिल रहा है, इसका मतलब यही है कि करंट के फ्लो करने के वजह से मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस तो हो रहा है। अगर ये मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस नहीं होता तो ये नीडल नहीं हिलता। यही एक्सपेरिमेंट सिंपल सा किया गया और इससे खोज हुआ कि इसका मतलब कि करंट अगर किसी वायर से पास होता है तो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। इसी को इस डायग्राम से दिखाया गया है। आप डायग्राम सिंपल ऐसे बना सकते हैं। देखिए हम बना देते हैं। ये एक सर्किट ले लीजिएगा सिंपल सा, एक बैटरी है, इसमें स्विच को ऑन करते हैं, इधर से करंट का फ्लो होता है, यहाँ पे मैग्नेटिक नीडल है। अगर ये मान लीजिए कि पहले ऐसे था तो जब करंट इधर से फ्लो होता है तो नीडल ऐसे डिफ्लेक्ट कर गया, ठीक है। अब मान लीजिए कि करंट का डायरेक्शन हम इसमें चेंज करें, करंट अगर हम ऐसे ले जाएँ तब इसका नीडल इधर डिफ्लेक्ट कर गया। तो इससे क्या पता चला कि जब भी इससे करंट का फ्लो हो रहा है तो इसके चारों तरफ क्या पैदा हो रहा है, तो इसके चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। और यही बताने वाला कौन था, ये ओस्टेड था। तो देखिए यही नहीं लिखा हुआ था, क्या लिखा हुआ था, Oersted was observe that current carrying wire produces magnetic field in its surrounding. मतलब ओस्टेड ऐसा ऑब्जर्व किया गया कि जो करंट कैरिंग वायर होता है वो मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करता है अपने चारों तरफ, अपने चारों तरफ क्या प्रोड्यूस करता है, मैग्नेटिक फील्ड। और यही एक्सपेरिमेंट आपको बना देना है, दो नंबर का सवाल है, सिंपल सा समझ में भी आया होगा। अब आगे बात करते हैं।
अब हमको मैग्नेटिक फील्ड पे फोकस करते हैं, अब टॉपिक पे आते हैं कि हमको इस चैप्टर में जो करंट कैरिंग वायर के वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है, जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हुआ है, इस मैग्नेटिक फील्ड के बारे में बात करें। तो आपको अभी भी बताए थे कि मैग्नेटिक फील्ड जो मिला है वो कैसा है, तो ये वेक्टर है। अब वेक्टर में पता करना है तो वेक्टर में आप दो चीज़ पता करिएगा, एक मैग्नीट्यूड और दूसरा डायरेक्शन। तो सबसे पहले हम मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन पता करेंगे कि अगर किसी करंट से, अगर किसी वायर, करंट कैरिंग वायर से अगर करंट का फ्लो हो रहा है तो इसके वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रहा है उसका डायरेक्शन क्या है, कैसे प्रोड्यूस हो रहा है, इसके बारे में हम पहले बात करेंगे डायरेक्शन के बारे में, और उसके बाद हम बात करेंगे मैग्नीट्यूड के बारे में। तो ये जस्ट ये, ये भी मान लीजिए कि आपका इंट्रोडक्शन वीडियो है, आप इसको इतना देखिए और हमको रिस्पॉन्स दीजिए, आप कमेंट करके हमको बताइए कि क्या आपको ये समझ आ रहा है। अगर समझ आ रहा है तो इस वीडियो सीरीज़ को हम कंटिन्यू करेंगे और आपको पूरा मैग्नेट बहुत ही जल्दी आपको कवरअप करा के फिर से अपना क्वेश्चन प्रैक्टिस हम स्टार्ट करवाएंगे। ठीक है, thank you everyone.